पाग्त की होंदा है? पाग्त दा मतलब कोई सी इंसान नो नहीं कहन देनें पाग्त दा मतलब होंदा है जिस तरह मेरा हार्ट मेरा दिल सारी मेरी बोडी नो खून वंडदा है साफ करके ता मैं जीन दा हाँ जिस दिन मेरा हार्ट कम ना करे उस तो बाद खून सप्लाई रुख जाएगी और मेरी डेथ हो जाएगी एंज मनु जीवित रखनास ते मेरा हार्ट ब्लड ट्रांस्मिट करदा है एंज ही मेरा मन जदो अंदर देवरे दे वस्दे निजकार अंदर वस्दे रब जीदा अम्रत रूपी दुद लेके मेरे इंद्रे ग्यान इंद्रे अनु वंडदा है सार्या नु ठीक करदा है मेरे मन ने देवरे अंदरों सत्गुर्दी मत नु लेया लेके मेरी आख़्ा नु समझाया के वित्करा नहीं देखना चाहिदा करना चाहिदा उंच नीच जातपात नहीं करनी चाहिए किसी को बुरा भला नहीं देखना चाहिए अमीर गरीब नहीं देखना चाहिए हिंदु मुसल्मान सी किसाई का भेदभाव नहीं करना चाहिए सबको अवल अल्ला नूर उपाया कुद्रत के सब बंदे समझना चाहिए मेरी यां आखों को ये मैसेज दिया मनु खीमा करना बार बार मैं पंजाबी बोलन लग पेंदा ते कदे मैं हिंदी बोलन लग पेंदा पर मनु ये थे आण तो पहला मनु क्या गया सी वीर जी कोशिश करना अगर अली गड़ में ज्यादा से ज्यादा हिंदी बोलो मेरे वीर महिंदर पाल सिंग ने मुझे कहा मैं कोशिश करता हूँ हिंदी बोलने की जैसे जैसे मेरी जीब से मैं स्वाद के चसके में रहता हूँ मेरी जीब को मैसेज देना है मैं अपनी जबान से लोगों को बुरा भला कहके गाली निकालता हूँ मेरी जुबान को मैसेज देना है मैं कानों से सब की निंदा सुनता हूँ कानों को मैसेज देना है ये जो मन अंदर से देवरे से मैसेज ले लेके एक-एक इंद्रे ग्यानिंद्रे को देता है ना अच्छा मैसेज उस अवस्था को पागत बोलते है पाक्त कोई इंसान नहीं होता है इस किर्या को जब मेरा मन अंदर से सच कास देवरे से अंदर से खुदा के घर से मैसेज लेके खुदाई पैगाम लेके मेरे इंद्रे ज्यान इंद्रे को दे रहा है when my man is transmitting the wisdom of full message to my all organs उनु के अंदने पाक्त अवस्था